हेलो एवरीवन, मैं हूं बबीता और मेरी healthically kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज आपके लिए मैं लेकर आई हूं एक मीठे की रेसिपी और इसे जब भी आपका कुछ मीठा खाने को मन करे तो आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा healthy है। इसे बनाने के लिए हमने गुड़ और गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है। अगर आप अपनी वेट लॉस जर्नी पर हैं तो भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं meetha cheela, यानी कि गुड़ और आटे का चीला। और इसे बनाने के लिए यहाँ पर एक बाउल में सबसे पहले मैंने थ्री फोर्थ कप गेहूँ का आटा लिया है। इसमें हमने वन फोर्थ कप सूजी ली है और ये मैंने फाइन सूजी इसमें ली है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच सौंफ ली है, आधा छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटी चम्मच ही यहाँ पर इलायची का पाउडर लिया है और वन फोर्थ कप हम इसमें जैगरी सिरप ऐड करेंगे और उसे मिक्स कर लेंगे हम आटे के मिक्सचर के साथ। जैगरी सिरप कैसे बनाते हैं उसका वीडियो आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो अब यहाँ पर मैं one fourth cup milk add करूँगी और इस कप में ही मैं पहले थोड़ा सा मिल्क ऐड कर लेती हूँ ताकि जो ये लगा हुआ सिरप है वो भी इसमें घुल जाए और वो हम इसमें मिक्सचर में ऐड कर लेंगे। अब बाकी बचा हुआ मिल्क भी ऐड कर देंगे, लेकिन जो हमारा बैटर है अभी भी थोड़ा सा थिक है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। बैटर को अब हम ढक कर 10 से 15 मिनट का रेस्ट देंगे और 15 मिनट के बाद देखिए हमारा बैटर कुछ इस तरह से काफ़ी थिक हो गया है। सूजी ने जो पानी है वो एब्जॉर्ब कर लिया है और वो अच्छे से फूल गई है। बैटर में हम पानी ऐड करेंगे और एक मीडियम थिन कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कुछ इस तरह का बैटर हमारा होना चाहिए। तो बैटर अब हमारा रेडी है cheela बनाने के लिए। तो चलिए तवा हम गरम कर लेते हैं और उसको थोड़ा सा ऑयल से हम ग्रीस कर लेते हैं। अब इस पर मैंने दो बड़े चम्मच भरकर बैटर पौर कर दिया है और इसको हम जेंटली स्प्रेड कर देंगे। एक अच्छी सी राउंड शेप हम इसको दे देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए इसको हम सिकने देंगे। जैसे ही ये ऊपर की परत थोड़ी सी ड्राई होने लगे, आप कुछ बूंदे ऑयल की इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दीजिए। अब हम इसको दूसरी तरफ से पलट देते हैं और दूसरी तरफ से भी हम इसको अच्छे से कुक होने देंगे। तो लगभग एक मिनट तक हम इसे कुक करेंगे तो हमारा जो cheela है वो बनकर तैयार है। तो देखिए हमारा meetha cheela यानी कि गुड़ और आटे का cheela बनकर तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए बैटर का भी हम इसी तरह चीले बनाकर तैयार कर लेते हैं। आप मीठे चीले को गर्मा-गर्म अचार के साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा delicious लगता है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। साथ में बेल बटन के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए thank you and take care.